चंडीगढ़ की जिला अदालत में आज कुख्यात gangster sampat nehra को पेश किया गया। हालांकि दो मामलों में आज पेश किया गया, बहुत अहम पेशी बताई जा रही है, जिसमें एक में चार्जेस फ्रेम भी हुए हैं। हमारे साथ एडवोकेट्स हैं, sampat nehra के एडवोकेट्स हैं, उनसे बातचीत करते हैं। सर, आज दो मामले थे जिसमें sampat nehra को पेश किया गया है। पहला मामला कौन सा है जिसमें आज चार्जेस फ्रेम हुए?
देखिए, पहला मामला एफआईआर नंबर 60 से लेके था। This is FIR number 60 of 2018, जो एक्सटॉर्शन को लेके हुआ था। तीन सौ तिरासी और तीन सौ चौरासी धारा आईपीसी की, उनमें ये मुकदमा था। इसमें आज चार्जेस फ्रेम हुए हैं और अब केस एविडेंस के लिए लगा दिया गया है।
ठीक है सो सर, इसमें क्या क्या तथ्य जो है वो पुलिस ने रखे और आपकी तरफ से क्या क्या रखा गया?
जी, इसमें एलिगेशन ये है कि sampat nehra ने 3 करोड़ की इसमें फिरौती मांगी थी, लेकिन इसमें किसी भी टाइप की कोई डिलीवरी नहीं है और उसी ग्राउंड पे सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट को कोट करते हुए हमने डिस्चार्ज की इसमें मांग की थी, लेकिन, अ, कोर्ट ने इसमें जो है चार्जेस फ्रेम कर दिए गए। तो इसमें अभी हम विचार कर रहे हैं कि हमने उन चार्जेस की जो, अ, ऑर्डर किए हैं उसमें हमने रिवीजन में जाना है या हमने ट्रायल के साथ प्रोसीड करना है।
ठीक है, तो सर पुलिस ने इसमें क्या तथ्य दिए? जैसे आपने बताया कि किसी तरह कोई डिलीवरी नहीं हुई है, तो पुलिस के पास कोई अहम सबूत या कोई प्रूफ वगैरह जो है वो पेश किए जा सके?
देखिए, इसमें हम, हमारे हिसाब से कोई भी अहम सबूत नहीं है, इसीलिए हमने डिस्चार्ज के साथ इसमें जाना प्रेफर किया था, क्योंकि किसी भी वैल्यूएबल प्रॉपर्टी की या मनी की कोई भी ट्रा-, इसमें डिलीवरी है नहीं, कोई भी इसी टाइप की कोई इंड्यूसमेंट भी अगर हम प्राइमा फेसी चलान से देखें तो वो प्रूव नहीं हो रही है।
ओके, ठीक है, ठीक है,
तो इसी ग्राउंड पे हम डिस्चार्ज में गए थे और हम देख रहे हैं कि उसी ग्राउंड पे हम रिवीजन में भी जाना प्रेफर कर सकते हैं।
ठीक है, यानी कि आगे आप जाके रिवीजन में या डिस्चार्ज वो देखना होगा कैसे।
जी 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 सर।
ठीक है सर, दूसरी एफआईआर नंबर थी, उसमें क्या आज हुआ है?
सर, जो दूसरा sampat nehra का आज केस लगा हुआ था वो 221 नंबर एफआईआर थी ईयर 2018 की। इसमें जो इसके खिलाफ धाराएं लगी हैं वो 195 और 506 लगी हैं। आज इसमें कोई गवाह नहीं आया हुआ था, तो इसकी अगली जो तारीख है वो 18 जनवरी पड़ी है।
जी ठीक है, तो जैसे सर ने बताया कि दो मामलों में आज अहम सुनवाई हुई है और एक में चार्जेस फ्रेम हुए हैं, जो जानकारी अभी तक, अ, एडवोकेट्स ने दी है कि एक में चार्जेस फ्रेम हुए हैं, दूसरे में हालांकि ये कोई गवाह नहीं आया था जिसको लेकर आगे की डेट, अ, डाली गई है। लेकिन 2018 का जो, अ, नामी जो बिजनेसमैन है उनका एक्सटॉर्शन का मामला था, उसमें चार्जेस फ्रेम हो चुके हैं, जिसको लेकर हालांकि, अ, इनका कहना है कि आगे जो है ये उस पर करेंगे कि रिवाइज करना है या फिर आगे किस तरह से डिस्चार्ज, क्योंकि किसी भी तरह से कोई डिलीवरी इस मामले में नहीं हुई है जैसे इन्होंने बताया है। चंडीगढ़ से कैमरामैन विनोद कुमार के साथ मनोज राठी, News18 Punjab.